जीएसटी। हाँ, आप और मैं जीएसटी के युग में रह रहे हैं। अगर कोई फर्म गुड्स खरीदती है, मतलब गुड्स परचेज करती है, तो फर्म को जीएसटी देना पड़ता है। तो गुड्स खरीदने पे जीएसटी देना पड़ता है? नहीं नहीं, अगर कोई खर्चे कर देती है, कोई एक्सपेंस कर देती है, जैसे कैरिएज कर देती है, ट्रांसपोर्ट कर लेती है फर्म, उस पे भी जीएसटी लगता है, क्योंकि वो एक तरह की सर्विस है। तो फर्म को एक्सपेंस पर, खर्चों पर और सामान खरीदने पे जीएसटी लगता है। इस जीएसटी को कहते हैं इनपुट जीएसटी। क्यों इनपुट कह रहे हैं? क्योंकि ये जीएसटी एक्चुअली जीएसटी पेड होता है। क्या ये वाला जीएसटी एक्चुअली में जीएसटी पेड होता है? किसके द्वारा? फर्म के द्वारा जीएसटी पेड है। ध्यान से, और फिर गुड्स को बेच देती है, यही करती है। तो जब बेचेंगे तो उसे कहेंगे सेल करना, सेल करना, या कोई इनकम जनरेट कर रही है फर्म, जैसे कमीशन रिसीव कर रही है, उस पर भी जीएसटी वो कलेक्ट करती है, कलेक्ट करती है, हम उसे आउटपुट जीएसटी के नाम से जानते हैं। ये दोनों जीएसटी याद रखिएगा, फर्म पे लग रहा है, तुम पर और मुझ पर नहीं लगेगा। यस, मैं और तुम आम कंज्यूमर्स हैं, ये जीएसटी तुम पर मुझ पर नहीं लग रहा है, ये जीएसटी लग रहा है किसी फर्म पर, किसी प्रोड्यूसर पर, ठीक है, कोई भी बिजनेस यूनिट पर लग रहा है। ये जीएसटी फर्म कलेक्ट कर लेती है, इसको कहते हैं जीएसटी कलेक्टेड। याद रखिएगा, जीएसटी की मालिक, हाँ, फर्म जीएसटी ले तो लेती है तुमसे, वो जीएसटी फर्म का है नहीं, वो जीएसटी सरकार का है, गवर्नमेंट का है। तो जीएसटी कलेक्ट करना फर्म के लिए एक लायबिलिटी, एक जिम्मेदारी है, और जीएसटी पे कर देना, हाँ, वो छुटकारा है। कभी कभी क्वेश्चन में आपसे पूछता है जीएसटी क्रेडिट क्या है। जीएसटी क्रेडिट क्या है? अगर आउटपुट जीएसटी जो कि फर्म कलेक्ट कर रही है वो कम पड़ जाए, मतलब फर्म ने जो जीएसटी कलेक्ट किया वो कम है और फर्म ने जीएसटी जो पे कर दिया ज्यादा है, तो फर्म ने जीएसटी पहले ही सरकार को ज्यादा दे रखा है, उसे कहते हैं जीएसटी क्रेडिट। क्या मतलब फॉर्मूला क्या बन गया? Input GST minus output GST, this gives you क्या निकल आएगा इससे? इससे निकल आएगा जीएसटी क्रेडिट। समझ में आया? ये जीएसटी क्रेडिट किसके पास है? फर्म के पास है। और इसका रिवर्स कर दो, जीएसटी पेबल, मतलब ये जीएसटी फर्म को सरकार को देना पड़ेगा। अभी फर्म ने जीएसटी तो कलेक्ट ज्यादा कर लिया है, सरकार को पे कम किया है, तो जितना कम किया और पे करो। अब फॉर्मूला बन गया output GST minus input GST. ये है आपका करेक्ट, ये है आपका दो टॉपिक जो कि फर्म से रिलेटेड है। पर मैं और आप तो, तो जीएसटी जो आप और मुझे देना होता है उसका फॉर्मूला होता है GST percent of taxable amount. ये टैक्सेबल अमाउंट कैसा अमाउंट है? मैंने कहा ये taxable amount usually selling price के बराबर होता है, कि सेलिंग प्राइस जिस प्राइस में गुड्स बेचा जा रहा है प्लस जीएसटी, ये एक कंज्यूमर को प्राइस देना पड़ता है। हाँ, इसका फॉर्मूला हो सकता है प्राइस इंक्लूडिंग, मैं शॉर्ट फॉर्म लिख रहा हूं, क्या लिख रहा हूं? P I G S T, price including GST is the price that a consumer has to pay. इसका फॉर्मूला क्या है? बड़ा आसान फॉर्मूला है। इसका फॉर्मूला है पहला कि 100 plus GST percent upon 100 multiplied by selling price, जिसको हम टैक्सेबल अमाउंट कहते हैं। तो अगर mark price, list price, catalogue price दिया हुआ है तो ये किसके बराबर होता है? ये सेलिंग प्राइस प्लस डिस्काउंट के बराबर होता है। Selling price is equal to mark price minus discount, तो discount is equal to discount percent of mark price. Clear? तो डिस्काउंट निकल आएगा। सेलिंग प्राइस का डायरेक्ट फॉर्मूला लगा सकते हैं बिना डिस्काउंट निकाले। सेलिंग प्राइस का डायरेक्ट फॉर्मूला क्या लगाएँगे? 100 minus discount percent upon 100 into mark price. Clear? हाँ, अगर एक से अधिक डिस्काउंट हुआ, हो सकता है फर्म 30% पहला डिस्काउंट दे रही है, दूसरा डिस्काउंट 20% और दे रही है, तो 50 मत कर देना, दोनों डिस्काउंट को ऐड मत कर देना, बल्कि दोनों का अलग-अलग।